हालो साथियो स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटूब चाइनल सक्सेज नालिज पर दोस्तों यहां पर मैं जो करवाने वाला था वह चेप्टर फोर को करवा रहा था फिजिक्स क्लास बारा इंशियारटी पर तो इस पर मैंने एक बेरी मोस्ट इंपर्टन टापिक जो कि बंदप्रस्ट पर संबहुता इसी प्रकार ये वह बंदप्रश्ट पर ही संबहुता है ये बाता आप जान लीजिए जो इंपर परिपथी नियम अप जियोन भर नहीं बूल पाओं के साउप आपकी यहीं से समझ हूं आएगा बस वीडियो को आंदे तक देखते यह चाइनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो यार सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को प्रेश जरूर करें और वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि मुझे पता चले वीडियो देखने में आपको मज़ा आ रहा है तो दोस्तों आईए स्टार्ट करते हैं तो इंपीयर का परिपधी नम नियम में दौस्तों इंपीयर नामक जो बैज्ञानिक थे उन्हों ने एक फार्मूला दिया विखालॉला था यह समकल का सायन और शोनवी की छेत्रब इंटु में रेखी it सब इंटू में म्यो नाट इंटू आई यह उन्होंने हमें एक फार्मूला दिया था whichãy चाहिसँ यहांपर आपको कहरा है एंपियर के नियमा अनुसार किसी बंद प्रश्ट पर मैंने आपको बता दिया कि गौस का नियम या फिर एंपियर का परिपथी नियम के अनुसार किहाना दोस्तो किसी बंद प्रश्ट पर कुब की छेतर बी का रेखी समाकल उसमें प्रवाहित बैदु दारा आई के मियूँ नारट गुना होता जान्ते है जुपी सोब्सक्टिंध की स्षैतर है तक इसके यूव नचरा होती है परिपत में जो प्रवाइद धारा होती है इसके बाद यह आप जानते हैं यह जो हमारा एक रेखी समकल रेखी समकल है यह यह आज दोस्तों इतनी चीजे जानने के बाद आपको कहें देना है एंपियर के नियमा अनुसार कहें क्या देना है एंपियर के नियमा अनुसार किसी बंद प्रस्ट पर किसी बंद प्रस्ट पर चुम्द की जेत्र का रेखी समकल उसमें प्रवाहिद धारा के म्यूनाट गुना होता है, दोस्तों आसा करता हूँ इस हार्मूले से आपके समझ में आ रहा होगा, कहना कहा है, एंपियर के परिप्रथी नियम बता रहे हैं, आप तो कहें देंगे, एंपियर के नियमा अनुसार, किसी बंद प्रष्ट पर चु प्रष्ट पर यहां पर मैंने इसी फार्मूले के मदद से निकाली हुई डेफिनीशन लिखी है और आपको समझाने की कोशिस करूंगा, यहां पर मैंने लिखा है, एंपियर के परिपथी नियम के अनुसार, देख सकते हैं, किसी बंद प्रष्ट पर संभा होता है, तो किस दुद्धारा होगी, तो यह उसका मिउनाट गुदा होगा, जो संख्या गुदार में लिखी होती है, माल लिजे लिखा है, एंपियर के परिपथी नियम के अनुसार किसी बंद प्रष्ट पर चुम की छेत्र का रेखी, समाकल उसमें उत्पन दारा के यह प्रवाहित दार कर दोस्तों इसकी पीडियाप भी में नीचे डिस्क्रिप्सन में देने की कोसिज करूंगा यह नहीं भी देता तो आप इसका स्क्रिंसाट ले लिजिए और इससे आप लर्न कर लीजिए यह आपके समझ में आ गया होगा बस दोस्तों आज के लिए इतना ही मुझे कमेंट करके जरूर रताएं कि मेरे समझाने से आपके 10% समझ में आया फिर 100% समझ में आया